Hello guys welcome to my channel आज की इस वीडियो में लोग बात करेंगे कि कैसे आप जरोदा में गोल्ड का ETF जो है वो बाई कर सकते हैं तो यह आपको दिख जाएगा भी जो प्राइस है 59.99 का है इस पे आप जाके यहापर बी पे क्लिक करेंगे बी पे जैसे ही क्लिक करेंगे नई विंडो खुलेगी ठीक है यहापर आपको quantity जो है वो minimum एक रहेगी और maximum आपके उपर रहेगी तो suppose यहापर मैं जो quantity है वो 200 की डाल देता हूं तो 59 के हिसाब से यहापर जो मैं आपको बताता हूं दोस्तों की मैंने quantity डाली तो 59.99 के हिसाब से जो है वो यह 11,998 रुपे जो है वो पूरा भाव जो है वो इसका आ गया ठीक है इस quantity को आप कम भी कर सकते हैं बढ़ा भी सकते हैं जैसे आपको लगे के जो गोल्ड है ठीक है वो गिरा है थोड़ा तो आप इसमें quantity add-on कर सकते हैं suppose आप इसमें 40 quantity add कर लीजिए आप इसमें 20 quantity add कर लीजिए मतला ऐसा नहीं है कि आपको एक साथ ही सब कुछ खरीदना है ठीक है तो जैसे जैसे गोल्ड के अंदर आपको गिरावट दिखे ठीक है यहाँ पर आके आप गोल्ड के ETF में जो है वो बाइं आप इसके चाहिए 10 unit डाल दीजिए 5 unit डाल दीजिए भले एक unit डाल दीजिए ठीक है धिरे-धिरे करके डालेंगे तो आपको जो आपका portfolio है वो अच्छा दिखेगा और आपका stable रहेगा portfolio stocks के against में इसकी एक तरह से balance maintain कर रहे हैं अगर आप gold के अंदर investment कर रहे हैं और यह का इस तरीके से आप यह कर सकते हैं इस पर अगर आपका कोई भी doubt हो तो आप comment section में पूछ सकते हैं I will be really happy to help you thanks for watching this video bye